नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Online News Bharat और मैं हूं आपके साथ मुनमुन रहमान। देश में अपनी भद्द पिटवाने के बाद गोदी मीडिया विदेशों में भी खूब नाम कमा रही है। जिस तरह से मोदी जी का डंका विदेशों में बजता है, ठीक उसी तरह के चर्चे, उसी तरह का डंका गोदी मीडिया का भी विदेशों में जोरों शोरों से बज रहा है। खबर है कि कुवैत गोदी मीडिया को कोर्ट में घसीट सकता है। अपनी महान पत्रकारिता के कारण कुवैत गोदी मीडिया को कोर्ट में घसीट सकता है। क्या है पूरा मामला बताएंगे आपको, लेकिन उससे पहले कुछ ये तस्वीरें देखिए। गोदी मीडिया के डिबेट शो की ये कुछ टॉपिक्स हैं, कुछ मुद्दे हैं। अब इन्हें देखकर आप अंदाजा लगा लीजिए कि देश किस तरह का विश्वगुरु बन रहा है। हालत ये हो गई है कि अब कुवैत गोदी मीडिया पर स्यू यानी मुकदमा करने की चेतावनी दे रहा है, उसे कोर्ट में घसीटने की चेतावनी दे रहा है। गोदी मीडिया पर कुवैत डिसइंफॉर्मेशन यानी दुष्प्रचार फैलाने को लेकर मुकदमा कर सकता है, उसे कोर्ट में घसीट सकता है। दरअसल दोस्तों हुआ ये कि कुवैत में पैगंबर साहब को लेकर विवादित टिप्पणी के खिलाफ प्रदर्शन करने वालों को वापस भारत भेजा जाएगा, ऐसी खबर है। अब ये दैनिक भास्कर की खबर देखिए, इसके मुताबिक पैगंबर मोहम्मद साहब पर विवादित टिप्पणी के खिलाफ कुवैत के फहील इलाके में भारी विरोध प्रदर्शन हुआ। इसके बाद कुवैत सरकार ने सख्त एक्शन लिया। जो लोग प्रदर्शन कर रहे थे, एक्शन लेते हुए पैगंबर साहब के समर्थन में नारेबाजी करने वाले प्रवासी प्रदर्शनकारियों की गिरफ्तारी के आदेश दिए और उन्हें उनके देश वापस भेजने का फैसला किया। इसके अलावा उनको दोबारा कुवैत आने पर बैन कर दिया जाएगा, ये लिखा है दैनिक भास्कर की एक खबर में। ऐसी खबर है। अब ये खबर सामने आते ही गोदी एंकर दिवाली मनाने लगे। गोदी एंकरों में खुशी की लहर दौड़ने लगी, मानो जैसे कोई किला फतेह कर लिया हो। और इसी खुशी को जाहिर करते हुए एंकरों ने ट्वीट पर ट्वीट करना शुरू कर दिया। लेकिन अफसोस, उनकी इस खुशी पर कुवैत ने पानी फेर दिया। कुवैत से एमजेएल श्रीका ने गोदी मीडिया के एंकरों को कोर्ट में घसीटने को लेकर चेतावनी दी है। एक साफ चेतावनी दे दी है उन्होंने। गोदी मीडिया के एंकरों को कोर्ट में घसीटने की चेतावनी दे दी है एमजेएल श्रीका, एमजेएल श्रीका ने, जो कि कुवैत से ताल्लुक रखते हैं। पहले आपको एमजेएल श्रीका के बारे में बता देते हैं। एमजेएल श्रीका मानवाधिकार और अंतर्राष्ट्रीय माननीय कानून केंद्र के प्रमुख है, यानी कि उनके लीडर हैं, चीफ है। Kuwait Institute for Lawyers and Legal Studies में ट्रेनिंग ऑफिसर के मेंबर हैं और अपने ट्विटर बायो में वो बताते हैं कि उन्होंने क्रिमिनोलॉजी में मास्टर्स कर रखा है।
एमजेएल श्रीका ने ट्विटर पर गोदी एंकरों की क्लास लगाकर रख दी है। इन्होंने कई सारे ट्वीट्स किए। सबसे पहले ये ट्वीट देखिए जिसमें वो गोदी एंकरों को मुकदमा करने की चेतावनी देते हैं। कुवैत के अंतर्राष्ट्रीय माननीय कानून केंद्र के चीफ एक इंडिया टुडे की न्यूज क्लिप को रीट्वीट करते हैं और लिखते हैं, सावधान रहे, मैं इस रिपोर्टर पर मुकदमा करूंगा जिसने बिना सबूत और आधिकारिक राज्य अधिकारियों की अनुमति के बिना बात की। ट्वीट में आगे लिखते हैं वो, ये भारतीय हिंदुत्व टीवी चैनल की ओर से दुष्प्रचार फैलाकर कुवैत राज्य में शांति भंग करने की कोशिश कर रहा है। तो देखा आपने, गोदी मीडिया पर कुवैत के अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार के चीफ, वहां के प्रमुख किस तरह से कुवैत में शांति भंग करने का आरोप लगा रहे हैं। वो कह रहे हैं कि ये रिपोर्टर दुष्प्रचार फैला रहा है, लोगों को मिसगाइड कर रहा है, खबर कुछ और ही है और ये खबर कुछ और ही बता रहा है, ऐसा अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार के चीफ एमजेएल श्रीका कह रहे हैं। अब सवाल ये है कि इस खबर में कितनी सच्चाई है? क्या सच में ऐसा है जैसा मीडिया बता रही है कि वहां पर प्रदर्शन करने वाले को अपने देश वापस भेज दिया जाएगा? क्या सच में ऐसा ही क्या सच में ऐसा ही है? एमजेएल श्रीका का एक और ट्वीट देखिए। कुवैत से एमजेएल श्रीका प्रदर्शन में शामिल मुसलमानों को कुवैत से बाहर निकालने वाली खबर की सच्चाई बता रहे हैं। उन्होंने ट्वीट किया, हिंदुत्व ट्रोल कुवैत के बारे में फर्जी खबरें फैला रहे हैं। हैशटैग फहाहिल में निराधार विरोध के आधार पर किसी का निर्वासन नहीं है, यानी किसी को भी देश से निकालने का दंड नहीं दिया गया है। आगे लिखते हैं, बीजेपी आईटी सेल यहां जनमत को प्रभावित नहीं करती। Hashtag shut up Hindu liars. इस खबर की पूरी सच्चाई इस ट्वीट ने साफ कर दी है। यानी अभी तक इसकी पुष्टि कुवैत ने नहीं की है कि वो ऐसा करने वाला है या नहीं करने वाला है, लेकिन यहां गोदी मीडिया पहले से ही इसका ढिंडोरा पीटने लगा है। गोदी मीडिया पहले से ही इस बात इस बात को बड़ा चढ़ा कर दिखाने लगा है कि देखिए, जिस कुवैत की आप दुहाई दे रहे थे वो तो आपको देश से निकाल रहा है प्रदर्शन करने पर। कुवैत के शेख ने गोदी मीडिया के मुंह पर करारा तमाचा मारते हुए खबर की पूरी सच्चाई बता दी है। उन्होंने साफ कर दिया है कि अभी तक इसकी कोई पुष्टि नहीं की गई है, ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन फिर भी खुद को तसल्ली देते हुए गोदी मीडिया ऐसी हरकतों से बाज नहीं आ रही है, ऐसे ट्वीट करने से बाज नहीं आ रही है। सुशांत सिन्हा का ये ट्वीट देखिए। इस ट्वीट में सुशांत सिन्हा एक स्क्रीनशॉट शेयर करते हैं और लिखते हैं, जिस कुवैत के लिए आंखों में मोहब्बत लिए कूद रहे थे, वहां खड़े हो चार नारे लगाने पर बोरिया बिस्तर बांधकर इंडिया रवाना कर दिया जा रहा, और यहां सर तन से जुदा मरजा मोदी के नारे लगाने के बाद भी फ्री में राशन, घर, शौचालय मिलता है। अब भी कहां आपकी क्या हैसियत है, समझ ना आए तो भगवान मालिक।
सुशांत सिन्हा, आपके इस ओवर कॉन्फिडेंस का तो भगवान ही मालिक है। सुना ना आपने कैसे कूद कूद कर जो गोदी मीडिया के एंकर हैं वो बता रहे हैं कि देखिए भाई, कुवैत में नारे लगाने वालों को, कुवैत में नारे लगाने वाले मुसलमानों को देश से बाहर किया जा रहा है, देश से निकाल दिया जा रहा है, जबकि ऐसी किसी भी खबर की पुष्टि अभी तक कुवैत ने नहीं की है। सुशांत सिन्हा जो कह रहे हैं उन शब्दों को ध्यान से सुनिए, उनके ट्वीट को ध्यान से पढ़िए। ये ट्वीट बताता है कि किसी एक समुदाय, विशेष समुदाय को टारगेट कर कैसे कुछ लोग जो है वो चटकारे लेते हैं। कुवैत के शेख ने सुशांत सिंह के इस ट्वीट को भी रीट्वीट करके उनको आईना दिखाया है। वो कहते हैं कि भारत के मुसलमान कुवैत के मुसलमानों के भाई हैं, कोई उन्हें देश से नहीं निकाल रहा। सड़कों पर जमा होकर नारे लगाना और फिर पुलिस के डंडे और गोलियां खाना मूर्खता है, इस्लाम नहीं। इस्लाम मूर्खों नहीं, मुकाबला करने वाले वीरों का धर्म है। सोचो क्या करना है। कुवैत के शेख ने साफ कह दिया कि मुसलमान कुवैत के मुसलमानों के भाई हैं, उन्हें कोई भी देश से नहीं निकाल रहा। फिर भी चाटुकारिता करने के दौर में ये लोग सुधर कर भी नहीं सुधर सकते। गोदी मीडिया को धूल चटाने वाले कुवैती शेख से ट्विटर यूजर ट्वीट कर रहे हैं और कह रहे हैं कि साहब रूबिका लियाकत को भी फटकार लगाई है, ये भी यहाँ की बड़ी पत्रकार हैं, इन्होंने भी ऐसे ट्वीट किए हैं, ऐसी खबरें जो हैं फैलाने का काम किया है। एक ट्विटर यूजर कहते हैं, शेख साहब इन मोहतरमा को भी बताओ सच क्या है, बड़ी पत्रकार है ये, यहाँ की एक बहुत बड़ी पत्रकार और बीजेपी आईटी सेल की कार्यकर्ता है। आपको बता दें दोस्तों कि रूबिका लियाकत ने भी इसी तरह का एक ट्वीट किया है। रूबिका अपने ट्वीट में लिखती हैं, कुवैत में नुपुर शर्मा के खिलाफ प्रदर्शन करने वालों को गिरफ्तार कर वापस उनके देश भेजा जाएगा। कानून के मुताबिक गैर कुवैती लोग उस देश में प्रदर्शन करें तो अपराध है। इसी देश पर कुछ लोग बड़ा इतरा रहे थे। लोकतांत्रिक मूल्यों में भारत को कोई सानी नहीं है, दिलो दिमाग में बसा लीजिए। इसके साथ ही लोग ट्विटर पर, जो ट्विटर यूजर्स हैं वो ये भी कह रहे हैं रूबिका लियाकत से कि ट्वीट करने से पहले आपको भी दिलो दिमाग में थोड़ी सी जांच पड़ताल कर लेनी चाहिए थी इस खबर को लेकर। दोस्तों आपको बता दें कि भारत और कुवैत के रिश्ते काफी मजबूत रहे हैं ऐतिहासिक रूप से। भारत अपनी जरूरत के ऑयल का एक बहुत बड़ा हिस्सा यहां से इंपोर्ट करता है। वहीं कुवैत में काम करने वाले कुल भारतीयों की संख्या तकरीबन दस लाख के आसपास है। नुपुर शर्मा के बयान पर पहले सत्तावन मुस्लिम देशों ने इस्लामिक सहयोग संगठन यानी कि ओआईसी ने विरोध जताया। इसके बाद कुछ अरब देशों ने भारतीय उत्पादों का बहिष्कार करना शुरू कर दिया। इसके साथ ही Iran, Iraq, Kuwait, Qatar, Saudi Arab, Oman, UAE, Jordan, Afghanistan, Bahrain, Maldives, Libya, Indonesia, तुर्की, मलेशिया और पाकिस्तान ने भी इस बयान का, नुपुर शर्मा के विवादित बयान का विरोध जताया था, दर्ज किया था।
इस खबर को लेकर, वीडियो को लेकर आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को भी प्रेस करें ताकि हम कोई भी खबर डालें उसका नोटिफिकेशन सीधा आप तक पहुंच सके।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।